सिल्ली विधानसभा क्षेत्र से समाज सेवी और नरेंद्र मोदी विचार मंच के युवा शाखा के राष्ट्रीय अध्यक्ष धनपति महतो ने raftaar media के संवाददाता शंकर ठाकुर से खास बातचीत की। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मोदी जी का असर पूरे देश में देखा जा रहा है, उनके विचारों को नरेंद्र मोदी विचार मंच के माध्यम से देश के हर व्यक्ति के पास पहुंचाने का काम किया जा रहा है।
नरेंद्र मोदी विचार मंच के युवा शाखा जो अध्यक्ष है वो हमारे साथ है धनपति महतो जी, और नरेंद्र मोदी के विचार मंच से जो योजनाएं हैं उनको जन जन तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं और उनके विचारों को पूरे देश में एक तरीके से आ, लोगों को अपनी मोदी की जो बात है उनको पहुंचाने का काम किया जा रहा है। उनके बारे में विशेष जानकारी लेंगे धनपति महतो जी से कि धनपति जी महतो जी, सबसे पहले ये आपसे मैं जानना चाहूँगा कि जो मोदी के विचार जो है वो जन जन तक पहुंचा रहे हैं, कैसे क्या कुछ कर रहे हैं?
<clears throat> देखिए, आज हमारी आवाज़ पर आपका बहुत बहुत बधाई। आपके चैनल के माध्यम से तमाम जनताओं को मैं आज नरेंद्र मोदी विचार मंच के मैं भारत के युवा शाखा का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। उसके नाते मैं माननीय प्रधानमंत्री के विभिन्न योजनाओं को हमने विभिन्न विधानसभा क्षेत्र में, झारखंड के सिल्ली इकसठ विधानसभा क्षेत्र में विभिन्न गांवों में मैं मोदी विचार मंच के माध्यम से उनके जितनी भी प्रधानमंत्री के योजनाएं हैं उसको गांव-गांव को पहुंचाने का काम हम कर रहे
अगर मोदी का जो मंच है जो या उनके विचार की बातें अगर करें तो क्या है, ग्रामीणों तक आप कैसे जा रहे हैं, कैसे उनको उनकी जो योजनाओं को बता रहे हैं और क्या-क्या योजना है इनके बारे में बताइए।
हैं। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री हमारे भारत के आज आ, उनके जितने भी प्रधानमंत्री की योजनाएं हैं, ये उजाला योजना हो, चाहे धन जन योजना हो, प्रधानमंत्री सड़क योजना हो, प्रधानमंत्री आवास योजना हो, प्रधानमंत्री उजाला योजना हो और स्काउट ऑफ योजना हो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये तमाम योजनाओं को लेकर हम लोग विभिन्न गांव में सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में आज मैं प्रत्येक गांव और पंचायत और सुदूर देहात तक मैं उनका विचार और उनके विभाग की विभिन्न योजनाओं को पहुंचाने का काम और मैं कर रहा हूं। और गांव के लोगों को मैं प्रधानमंत्री के नेतृत्व पर, प्रधानमंत्री के जो विचारों को लेकर गांव में जाके मैं लोगों को जागरूकता अभियान के तहत मैं चला रहा हूं।
इक्यासी विधानसभा है झारखंड में, और अगर बातें करें सिल्ली विधानसभा का, जो कि आपकी जन्मभूमि भी है वहाँ, और लगातार अभी वहाँ पे विधायक जो मौजूदा विधायक जो है सुदेश महतो जी हैं, और क्या लग रहा है कि आपका जो मोदी मंच विचार है और मौजूदा जो विधायक है दोनों का काम करने के, अगर अभी भी विकास की अगर बात करें तो सिल्ली में अभी भी विकास के नाम से नहीं हो पाई है, तो इसको आप कैसे देखते हैं?
<clears throat> देखिए, हमारे भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार थी हमारे झारखंड में, माननीय रघुवर दास की सरकार जब थी, उस समय हमारे जब झारखंड की जो विकास की जो बात देखा जाए तो बहुत सारे विकास की काम शुरू किया गया था। आज भी हमारे केंद्र सरकार के माध्यम से हम लोग विकास के काम जहाँ तक नहीं पहुँचा, कहीं बिजली, कहीं सड़क, कहीं आवास योजना, कहीं विभिन्न वृद्धा पेंशन, तमाम योजनाओं को लेकर मैं कल भी एक सोनाहातू प्रखंड सिल्ली विधानसभा क्षेत्र का अंतिम गांव था, उस गांव में मैं आज के डेट में हाथियों का प्रकोप ज़्यादा है। वहाँ हमारे तत्काल जो विधायक जी हैं सुदेश महतो जी, उन्होंने आज तक सिल्ली क्षेत्र के विकास के बारे में उनका कोई चिंता नहीं है।
आपका साफ तौर से कहना है कि विधायक जो मौजूदा है सिल्ली विधानसभा का वो कोई काम नहीं कर रहे हैं, आप इसको कैसे कर रहे हैं? और आपका भी जैसे, जैसे आपका नरेंद्र मोदी विचार मंच है, ग्रामीणों तक जाके आ, लोगों को आ, संदेश दे रही है, योजना योजना जो है वो देने का काम कर रही है, यही कहना चाह रहे हैं आप, कैसे क्या बोलेंगे इसमें?
हाँ जी, मैं नरेंद्र मोदी विचार मंच के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री जी का जो भी योजनाएं हैं लोगों को मैं जागरूकता कर रहा हूं, ताकि ये योजनाएं हैं आप हमारे प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास जाइए और उनको बताइए कि ये ये योजना है, इसके आप लोग हम लोग को जानकारी दीजिए। इसके माध्यम से हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं। आज हमारे सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के साथ आजसू पार्टी का जो गठबंधन है, उन्होंने सुदेश महतो ने जो उनको विकास करना था सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में, आज तक सुदेश महतो ने विकास कुछ भी नहीं किए हैं।
चूँकि आगामी 2024 में लोकसभा का चुनाव है, उसके बाद विधानसभा का लगातार चुनाव है, तो आप क्या लग रहा है कि इस बार जो सिल्ली के जो जनता है वो सुदेश महतो को चुनेगी कि ना चुनेगी?
देखिए, हम क्या कहेंगे, मान लिया विकास पर अगर देखा जाए तो आने वाला समय में ये गठबंधन की जहाँ तक की सिल्ली विधानसभा की बात हो रही है, ये केंद्रीय भारतीय जनता पार्टी का निर्णय होता है। हम लोग तो नरेंद्र मोदी विचार मंच के हम एक शाखा के कार्यकर्ता हैं और मैं चुनाव को लेकर आज तैयारी भी कर रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी मेरे को अगर टिकट नहीं देती है तो मैं निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकता हूं समाज सेवी के रूप में।
क्या है कि आपको भी चुनाव लड़ना है सिल्ली विधानसभा से, तो उसको तैयारी, चूंकि गठबंधन में है आशू पार्टी जो सुप्रीमो है सुदेश महतो, और बीजेपी जो है लगातार आशू को ही वहां से लड़ने के लिए टिकट या उनकी दावेदारी होती है, तो आप ऐसा में कितना टफ होगा आपको कि आप कैसे लड़ेंगे?
देखिए, मेरे को समाज सेवी के रूप में और माननीय प्रधानमंत्री के चेहरे पर और हमने चुनाव लड़ने का, अगर भारतीय जनता पार्टी अगर आजसू पार्टी से उन्होंने गठबंधन करते हैं तो हम लोग भी नरेंद्र मोदी विचार मंच की तरफ से पूरे इक्यासी विधानसभा क्षेत्र में हमारे मोदी जी का एक तरफ चेहरा रहेगा, हम लोग भी चुनाव में उतारेंगे।
अच्छा, ये बताइए जी कि नरेंद्र मोदी विचार जो मंच है वो सुदूर इलाका में कैसे काम कर रही है, योजनाओं को कैसे कर रही है मॉनिटरिंग, ये बताइए।
देखिए, सुदूर देहात में हमारे माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व पर हम लोग जो आज गांव-गांव में सिर्फ सिल्ली विधानसभा ही क्षेत्र में नहीं है, पूरे झारखंड में और पूरे भारत में हर प्रत्येक कोने-कोने में हमारे लोग लगे हुए हैं, विभिन्न रूप में काम कर रहे हैं, गोपनीय के रूप में काम कर रहे हैं, कोई खुलेआम मंच में आ रहे हैं और सभी लोग ज्वाइन भी कर रहे हैं। हमारे कल सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में आजसू के ही कुछ लोग और जेएमएम के कुछ लोग मेरे नरेंद्र मोदी विचार मंच में ज्वाइन किए हुए हैं।
जिस तरीके से अभी देख रहे थे, खुल के बेबाक तरीके से जो बातें कर रहे थे नरेंद्र मोदी विचार मंच के भारत युवा के जो अध्यक्ष हैं, वो खुल के बातें किए कि नरेंद्र मोदी विचार मंच की जो योजनाएं हैं जन जन तक पहुंच रही है और उनके द्वारा जो विकास हो रही है ग्रामीण क्षेत्रों में, वो ग्रामीण क्षेत्र वाकई में देखने लायक है उनकी विकास। और वहीं पे कहीं ना कहीं कटाक्ष करते हुए मौजूदा जो विधायक है सिल्ली विधानसभा सुदेश महतो, उनको भी घेरते हुए कह रहे हैं कि विकास सिल्ली में नहीं हुई है। अगर 2024 में चुनाव होती है तो ये निर्दलीय रूप में भी लड़ने के लिए तैयार है, ताकि सिल्ली विधानसभा का जो क्षेत्र है वहाँ की जनता का जो विकास हो पाए। अब तो ये आने वाली समय बताएगी कि क्या वाकई में सिल्ली विधानसभा में जो वहाँ की जनता है उनका विकास हो पाती है या नहीं, ये तो चुनाव के रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। अपने सहयोगी लक्की के साथ शंकर ठाकुर, raftaar media के।